नमस्कार, मैं मानस्वी शर्मा और आप देख रहे हैं the hind warrior. रुक करते हैं आज की कुछ बड़ी खबरों की तरफ। यूपी के प्रयागराज में जहरीली शराब पीने से अब तक नौ लोगों की मौत, जांच के लिए बनाई गई कमेटी। बीजेपी के सांसद रामस्वरूप शर्मा की संदिग्ध हालत में मौत, उनके दिल्ली के घर में फंदे से लटका मिला शव। केंद्र सरकार ने कोवैक्सीन के दो करोड़ डोज का दिया ऑर्डर, एक डोज की कीमत एक सौ सत्तावन पॉइंट पचास रुपए। पंजाब में सीएम अमरिंदर सिंह और नवजोत सिंह के बीच में आज होगी एक बड़ी मीटिंग। पश्चिम बंगाल में आज टीएमसी चुनाव के लिए अपना मैनिफेस्टो शाम पांच बजे करेगी जारी। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ असम का करेंगे दौरा, तीन रैलीज को करेंगे संबोधित। गुजरात में कोरोना के चलते आज से इकतीस मार्च तक वडोदरा, अहमदाबाद, सूरत, राजकोट में night curfew. India versus England की टी ट्वेंटी सीरीज के थर्ड मैच में इंडिया को मिली मात, इंग्लैंड ने आठ विकेट से जीती पारी। आज भारत में अट्ठाईस हजार नौ सौ तीन नए कोविड केसेस, जिसमें से सत्रह हजार सात सौ इकतालीस लोग हुए रिकवर, वहीं एक सौ अट्ठासी लोगों की हुई मौत। धन्यवाद। मैं मानस्वी शर्मा और ये थी कुछ आज की बड़ी सुर्खियां। और ऐसी ही बड़ी न्यूज़ सुनने के लिए हमारे साथ जुड़े रहे। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।